भगवान परशुराम ने कुरुसभा में अपने शिष्यों भीष्म, द्रोण, karn की बजाय अर्जुन की प्रशंसा क्यों की थी? क्या है ना, कुछ लोग फेसबुक पेज को पढ़कर यह समझ लेते हैं कि उन्होंने बोरी की mahabharat का अध्ययन कर लिया है और उसमें दिखाए गए चित्र को प्रमाण के रूप में दिखाकर वो लोग यह बताना चाहते हैं कि परशुराम जी के karn के बारे में क्या विचार थे। तो सबसे पहले मैं यह बताना चाहता हूं कि इस वरदान के बावजूद भी karn क्षत्रिय अर्जुन, क्षत्रिय भीमसेन, क्षत्रिय सात्यकी, क्षत्रिय Abhimanyu से कई बार लाल पीला हुआ था। क्षत्रिय प्रद्युम्न ने तो उसे पकड़कर गुफा में पटका था तथा क्षत्रिय बलराम जी उसके और बाकी कुरु योद्धाओं के सामने हस्तिनापुर को डुबोने वाले थे। खैर, परशुराम जी ने karn कैसा था इसके बारे में कोई व्यक्तिगत टिप्पणी तो नहीं की थी, लेकिन उन्होंने अर्जुन के पूर्व जन्म के पराक्रम को बताकर अर्जुन के बारे में यह जरूर कहा था। उद्योग पर्व, गीता प्रेस, गोरखपुर, mahabharat. परशुराम जी ने साफ कहा है कि वीर अर्जुन साक्षात नर ऋषि ही है तथा नर नारायण को ही उन्होंने सर्वश्रेष्ठ माना है। और हां, यही बात उनके गुरु भी मानते थे।